नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कृष्णा, स्वागत है आपका करंट अफेयर की इस वीडियो में, जिसे आप यूटिलाइज कर सकते हो किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की PREPARATION के लिए। अगर आप टेलीग्राम ग्रुप मेरा ज्वाइन करते हैं तो वहां से आपको इस वीडियो की PDF मिल जाएगी, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट में आपसे पूछा जा रहा है National Payment Corporation of India के बारे में कि ये कौन कौन सी सर्विस ऑफर करती है, और इधर आपके पास कुछ चीजें लिस्ट की गई है। आपको ये बताना है कि इनमें चारों में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है रिगार्डिंग एनपीसीआई के बारे में, यानी कि एनपीसीआई के अंदर कौन कौन सी सर्विस करेक्ट है ये आपको बताना है। तो सबसे पहले आपसे बताया जा रहा है कि नेशनल ऑटोमेटेड क्लियरिंग हाउस इसके अंडर में आता है। सेकंड आपसे बोला जा रहा है कि चेक ट्रुकेशन सिस्टम इसके अंडर में आ जाता है। थर्ड आपसे बताया जा रहा है कि नेशनल फाइनेंशियल स्विच जो होता है वो इसके अंडर में आता है। और फोर्थ आपसे बताया जा रहा है कि नेशनल इलेक्ट्रॉनिक टोल कलेक्शन भी इस इंस्टीट्यूशन के अंडर आता है। तो आपको ये बताना है ये जो इंस्टीट्यूशन है एनपीसीआई, इसके अंडर कौन कौन से सेक्टर या फिर कौन कौन सी फंक्शन सर्विस इसके अंडर आती है, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए के according first second third correct है, ऑप्शन बी के according first third and fourth correct है, और ऑप्शन सी में आपसे बोला जा रहा है कि second third and fourth correct है। बात करते हैं ऑप्शन डी की, जिसमें आपको बोला जा रहा है कि चारों ही सर्विस प्रोवाइड की जाती है इस इंस्टीट्यूशन के द्वारा, ये सब के सब इसके अंडर में आती है। चलिए क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लीजिए। तो इस क्वेश्चन की अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो यहाँ चारों ही सर्विस, चारों ही सेक्टर एनपीसीआई के अंडर आते हैं। एनपीसीआई यानी कि National Payment Corporation of India, ये हमारी कंट्री में फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन से रिलेटेड जो काम होता है, बहुत सारी सर्विसेज इसके द्वारा ऑफर की जाती है, जिसके अंदर मेनली जो चार जो आपको बोले गई ये तो करेक्ट है, है। इसके अलावा हमारी कंट्री में जो आधार एनेबल्ड सर्विस है, यानी कि जो पेमेंट वगैरह के लिए हम आधार ओटीपी वगैरह यूज करते हैं वेरिफिकेशन, वो भी इसके अंडर में आता है। भार, भारत बिल पेमेंट सिस्टम भी इसके अंदर आता है। भीम ऐप के थ्रू अगर ट्रांजेक्शन आप करते हैं वो भी इसके अंडर ही आता है। और भी बहुत सारी चीजें जो आप कह सकते हो फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन, जो बैंकिंग सर्विस हम लोग यूज करते हैं, कई सारी सर्विस एनपीसीआई के अंडर में ही आती है। तो करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन डी हो गया। इस क्वेश्चन में आपसे फॉरेस्ट रिजर्व एरिया के बारे में पूछा जा रहा है, उसके रिगार्डिंग में ये आपके पास फर्स्ट स्टेटमेंट है, उसके बाद ये सेकंड स्टेटमेंट है और ये थर्ड स्टेटमेंट है। तो सबसे पहले बात करते हैं फर्स्ट स्टेटमेंट की, जिसमें बोला जा रहा है कि स्टेट और union territory with more than 50% of land area, यानी कि किसी भी स्टेट के अंदर जो लैंड एरिया होता है अगर वहां पे 50% से ज्यादा लैंड कवर अगर फॉरेस्ट है तो उसके बारे में बोला जा रहा है कि वो किसी और स्टेट के अंदर लैंड वगैरह यूज कर सकती है एज ए कंपनसेटरी, ये आपसे फर्स्ट स्टेटमेंट में बोला जा रहा है। सेकंड स्टेटमेंट बोला जा रहा है कि लक्षद्वीप, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, अंडमान निकोबार में ये जो स्टेट और यूटी है इसके बारे में आपको बोला जा रहा है कि यहाँ पे 75% से ज्यादा एरिया फॉरेस्ट जो है वो 75 से ज्यादा परसेंट आप कह सकते हो लैंड के अंदर कवर होता है। और थर्ड में आपसे बोला जा रहा है कि according to forest conservation act 1980 each time forest land is Diverted, the project proponent has to be pay state for the ecosystem service lost due to the diverting forest land. इसका मतलब ये है कि हमारी कंट्री में 1980 में एक एक्ट आया था जिसे Forest (Conservation) Act आप बोल सकते हो। इसके तहत ये प्रोविजन रखा गया, अगर पेड़ वगैरह ट्री वगैरह अगर कट होंगे तो उसके लिए एक तरह से पेमेंट करनी पड़ेगी ताकि नए पेड़ लगाए जा सके, इकोसिस्टम को दोबारा बैलेंस करने के लिए उसे डाइवर्ट जो की किए गए हैं फॉरेस्ट एरिया को या पेड़ वगैरह काटे गए उसे रिहेबिलिटेट करने के लिए पेमेंट करना पड़ेगा। तो ये तीन स्टेटमेंट हैं, आपको चूज करना है कि करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है। ऑप्शन ए के अकॉर्डिंग फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, ऑप्शन बी के according first and third statement correct है, और ऑप्शन सी की बात करें इसमें आपको second and third statement correct बताया जा रहा है, और ऑप्शन डी के अकॉर्डिंग यहाँ पे बोला जा रहा है कि ओनली थर्ड स्टेटमेंट जो है ये सिर्फ करेक्ट है। तो करेक्ट स्टेटमेंट आपके अकॉर्डिंग क्या है, क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लीजिए। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं Forest (Conservation) Act के बारे में। तो ये एक्ट एक प्रोविजन रखता है हमारी कंट्री के अंदर कि अगर किसी एरिया में अगर पेड़ वगैरह काट के वहां पे कोई अब इंडस्ट्री वगैरह या कुछ सेट किया जा रहा है तो उसके लिए एक मैंडेटरी है कि उसे पेमेंट करनी पड़ेगी इकोसिस्टम को दोबारा जो लॉस हुआ है उस चीज को रिकवर करने के लिए, ठीक है। तो ये इसके अंडर आता है, तो ये बात बिल्कुल करेक्ट है। तो आप ये कह सकते हो थर्ड स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। अच्छा, उसके बाद जो आपसे बोला गया कि लक्षद्वीप, मिजोरम, अंडमान निकोबार, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, ये कुछ ऐसे स्टेट यूटी है हमारी कंट्री में जहां पे 75% से ज्यादा area land cover area forest के अंदर आता है। ये बात भी बिल्कुल करेक्ट है। हाँ, अब बात करते हैं फर्स्ट स्टेटमेंट में, जिसमें आपसे बोला गया कि 50% एरिया जहां पे ज्यादा फॉरेस्ट होता है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे 50 नहीं होना चाहिए था, यहाँ पे जो करेक्ट होना चाहिए 75% एरिया होना चाहिए। अगर किसी भी स्टेट या यूटी में होता है तो वो किसी और स्टेट में जो प्लेन एरिया है उसको यूज कर सकता है अपने किसी मतलब किसी सर्विस के लिए या फिर कोई प्लांट वगैरह को स्टेब्लिश करने के लिए। तो आप ये कह सकते हो फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है, सेकंड थर्ड सही होने की वजह से सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे बाउंड रेट या फिर बाउंड ट्रैफिक के बारे में क्वेश्चन पूछा जा रहा है और उसके रिगार्डिंग में ये फर्स्ट स्टेटमेंट है और उसके बाद ये सेकंड स्टेटमेंट है। इन दोनों स्टेटमेंट को आपको ध्यान में रखते हुए बताना है कि करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है। तो सबसे पहले फर्स्ट में आपको बोला जा रहा है कि bound rate is a maximum rate of duty, duty या फिर टैरिफ भी बोल सकते हो, that can be impose by importing country on on a imported commodities. इसका मतलब ये है कि जैसे मान लीजिए हमारी कंट्री इंडिया है, ठीक है, अगर हमारी कंट्री में आप किसी भी गुड्स को फॉरेन से इंपोर्ट कराते हो तो कस्टम या फिर इस तरह की जो बाकी जगह एक चार्ज लगा करके जो आप कह सकते हो कॉस्ट इन्हेंस की जाती है ताकि हमारे डोमेस्टिक मार्केट को बचाया जा सके, यानी कि उस टैरिफ की मैं बात कर रहा हूं, उसी को बोला जाता है बॉन्ड रेट। यानी कि आप ये कह सकते हो फर्स्ट स्टेटमेंट में आपको इसकी डेफिनेशन दे रखी है। सेकंड स्टेटमेंट में बोला जा रहा है कि bond rate agreed for the for commodity at WTO is the same for all the member of WTA, यानी कि डब्ल्यूटीए यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की अगर बात करें, इसके अंदर जितनी भी कंट्री आती है सबके अंदर एक ही रेट, सेम रेट होता है इस टैरिफ का। ये आपसे सेकंड स्टेटमेंट में बोला जा रहा है। तो आपको बताना है इन दोनों स्टेटमेंट में से, ये फर्स्ट और ये सेकंड, दोनों में से करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है। तो ऑप्शन ए में आपसे बोला जा रहा है कि फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, ऑप्शन बी की बात करें तो उसमें आपको सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट बताया जा रहा है, और ऑप्शन सी में आपसे बोला जा रहा है कि फर्स्ट और सेकंड दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है, और ऑप्शन डी के अकॉर्डिंग ये कह सकते हो दोनों ही स्टेटमेंट गलत है। तो आपके हिसाब से करेक्ट आंसर क्या है, क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लीजिए। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं बॉन्ड रेट या फिर बॉन्ड टैरिफ की। तो ये एक तरह से एक रेट होता है कि अगर किसी दूसरी कंट्री से अगर मतलब कंट्री से अगर कोई चीज हमारे कंट्री में आ रही है तो उसमें क्या करता है, कुछ एक टैक्स टैक्स टाइप का एक टैरिफ इंपोज कर दिया जाता है। सपोज कर लीजिए आप हंड्रेड डॉलर का कोई चीज मंगा रहे हैं आप, और गवर्नमेंट चाहती है कि हमारे डोमेस्टिक मार्केट को बचाने के लिए इसमें इंपोज कर देती है एक टैरिफ, और इसका कॉस्ट आपको वन हंड्रेड टेन डॉलर पड़ जाता है, यानी कि कुछ महंगा हो जाता है। तो इसी के बारे में आपको डेफिनेशन जो दी गई थी फर्स्ट स्टेटमेंट में, ये बिल्कुल करेक्ट है। यानी कि आप ये कह सकते हो एक मैक्सिमम रेट जो होता है जो इंपोज की जा सकती है या बढ़ाई जा सकती है, उसी को बॉन्ड रेट आप बोल सकते हो। तो फर्स्ट स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। अब बात करते हैं सेकंड स्टेटमेंट में, जिसमें इस रेट के बारे में बोला जा रहा था आपसे कि हर एक कंट्री जो डब्ल्यूटीओ के अंदर आती है उन सब में ये रेट सेम होता है। सेम नहीं होता, ये कंट्री के ऊपर डिपेंड करती है वो कितना भी लगा सकती है। लेकिन हाँ, अगर हम बात करें बॉन्ड रेट की, बॉन्ड रेट के अकॉर्डिंग क्या होता है, एक मैक्सिमम रेट फिक्स कर दिया जाता है कि भाई इस मैक्सिमम रेट से ज्यादा नहीं होना चाहिए। जैसे हंड्रेड डॉलर है तो इसमें सपोज कर लीजिए फिक्स कर दिया कि आप ट्वेंटी डॉलर से ज्यादा इंक्रीज नहीं करेंगे, तो अब बाकी आप कितना भी कर लीजिए, फाइव डॉलर लगा लीजिए, टेन डॉलर लगा लीजिए, ट्वेल्व लगा लीजिए, कितना भी चार्ज आप लगा सकते हैं। तो आप ये कह सकते हो फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट होने की वजह से हमारा आंसर ए हो जाएगा। इस क्वेश्चन में आपसे नैनो टेक्नोलॉजी के बारे में पूछा जा रहा है कि नैनो टेक्नोलॉजी का यूज एग्रीकल्चर सेक्टर में किस तरह से होता है, इसके बारे में आपको बताना है। और आपके पास ये चार स्टेटमेंट दे रखे हैं जिसमें इसके यूज के बारे में आपको डिफाइन किया गया है। आपको बताना है कि करेक्ट आंसर कौन सा है, यानी करेक्ट इसका यूज कौन सा है, ये आपको आइडेंटिफाई करना है। तो ये फर्स्ट है आपके पास जिसमें बोला जा रहा है डिलीवरी ऑफ पेस्टिसाइड, फर्टिलाइजर, इन सब चीजों का इस्तेमाल करने के लिए नैनो टेक्नोलॉजी का यूज किया जा रहा है एग्रीकल्चर सेक्टर में। सेकंड आपसे बोला जा रहा है कि मॉनिटरिंग, सोइल की कंडीशन को मॉनिटरिंग करने के लिए, क्रॉप की ग्रोथ वगैरह के लिए भी नैनो टेक्नोलॉजी का यूज किया जा रहा है। थर्ड की बात करें, थर्ड में आपसे बोला जा रहा है detection of animal and plant pathogens, यानी कि अगर किसी प्लांट के अंदर कोई छोटा मोटा एनिमल है तो उसको आइडेंटिफाई करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। और फोर्थ आपसे बोला जा रहा है delivery of growth hormones in the control manner, कि भी हार्मोन्स को इंक्रीज करना किसी प्लांट के अंदर और उसे अच्छी खे, खेती होकर के हम कह सकते हैं क्रॉप में क्वांटिटी बढ़ सके और खेती ज्यादा हो, इसके लिए भी नैनो टेक्नोलॉजी का यूज किया जा रहा है। तो ये चार स्टेटमेंट आपके सामने, आपको बताना है कि इसका यूज ये करेक्ट है या नहीं है, ये आपको आइडेंटिफाई करना है। तो ऑप्शन ए की बात करें तो इसमें आपसे बोला जा रहा है कि फर्स्ट सेकंड थर्ड ये करेक्ट है।
ऑप्शन बी के according first, third and fourth correct है और ऑप्शन सी की बात करें तो second, third and fourth correct आपको बताए जा रहे हैं। ऑप्शन डी में आपको चारों ही स्टेटमेंट यानी चारों ही इसके यूज बिल्कुल करेक्ट बता दिए गए। चलिए क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लीजिए। इस क्वेश्चन की अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो इसमें चारों ही स्टेटमेंट यानी कि चारों यूज जो आपको नैनो टेक्नोलॉजी के बारे में बताए गए हैं कि एग्रीकल्चर सेक्टर में, वो बिल्कुल करेक्ट है। बेसिकली होता ही है कि एग्रीकल्चर सेक्टर में प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए इन सारी चीजों को यानी कि आप कह सकते हो नैनो टेक्नोलॉजी को आजकल यूज किया जा रहा है। मेनली इसका यह है कि पेस्टिसाइड से को अच्छे से इस्तेमाल किया जा सके, फर्टिलाइजर अच्छे से यूज हो सके और क्रॉप की जो प्रोटेक्शन हो सके एनिमल वगैरह और बाकी छोटे मोटे इंसेक्ट वगैरह से, तो इन सब चीज़ों के लिए मॉनिटरिंग पर्पस के लिए भी नैनो टेक्नोलॉजी का यूज हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर में हो रहा है। बाकी कुछ और यूज भी है जो आप ये स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो आप ये कह सकते हो करेक्ट आंसर आपका डी हो गया। चारों यूज जो आपको दे रखे हैं nano technology in agriculture sector, ये बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे एक इंटरनेशनल लेवल पर एक ऑर्गेनाइजेशन है, इंटरनेशनल लेवल पर International Covenant on Civil and Political Right, जिसे शॉर्ट में आईसीसीपीआर बोला जाता है। इसके रिगार्डिंग में आपके पास ये तीन स्टेटमेंट है। इन तीनों स्टेटमेंट में से आपको आइडेंटिफाई करना है कि कौन सा स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। तो सबसे पहले इस इंस्टीट्यूशन के बारे में जो फर्स्ट स्टेटमेंट है ये बोला जा रहा है कि International Covenant on Civil and Political Right जो होता है एक मल्टीलैटरल ट्रीटी अडॉप्ट की गई है यूनाइटेड नेशन के द्वारा, यानी कि एक तरह से आप कह सकते हो एक एग्रीमेंट टाइप का है जो इंटरनेशनल लेवल पर यूएन के जनरल असेंबली में इसे साइन किया गया है। ये आपसे फर्स्ट स्टेटमेंट में बोला जा रहा है। सेकंड स्टेटमेंट बोला जा रहा है कि convent committed its parties to respect uh, respect the civil and the political right of individual including the right of due process and the free trial. इसका मतलब ये है कि हर एक कंट्री के जो भी इसमें सिग्नेटरी होती है, जो भी इसको साइन करती है, वो एक तरह से उस उस कंट्री के अंदर जो भी इंडिविजुअल होते हैं उसके राइट को प्रोटेक्ट करना और उसे एक तरह से किसी भी केस वगैरह है तो उसमें फ्री ट्रायल वगैरह और इस तरह की सर्विस प्रोवाइड करना, इस चीज के लिए वो कमिटेड है, आप ये बोल सकते हो। और थर्ड स्टेटमेंट में बोला जा रहा है कि ICCPR is the part of the universal declaration of human right, जिसे जिसे हम शॉर्ट में यूडीएचआर बोल सकते हैं। यानी कि आप ये बोलें ये जो एग्रीमेंट है ये agreement universal declaration human right के अंडर में आता है, ये बोल सकते हो, उसी का ये पार्ट है। तो तीन स्टेटमेंट आपके सामने, आपको बताना है करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है। ऑप्शन ए के according first and second statement correct है, ऑप्शन बी के according first and third statement correct है, ऑप्शन सी की बात करें तो first second and sorry second and third statement correct है according to option C. D की बात करें तो आपको ये तीनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट दे रखे हैं। तो आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या है, क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लीजिए। तो इस क्वेश्चन की अगर करेक्ट आंसर की बात करें यानी कि International Covenant on the Civil and Political Right की बात करें तो ये एक यूनाइटेड नेशन यानी कि यूएनओ के अंदर जो जनरल जनरल असेंबली है उसके अंदर एक एग्रीमेंट साइन किया गया है, जिसके अंदर यह है कि जो भी कंट्री इस एग्रीमेंट को साइन करती है उस कंट्री के अंदर जो ह्यूमन राइट से रिलेटेड जो इशू है कि लोगों को फ्री ट्रायल प्रोवाइड करना, ह्यूमन राइट उसे मिल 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 पाना और बाकी इस तरह की फैसिलिटी प्रोवाइड करना ताकि लोगों का इकोनॉमिक, सोशल और कल्चरल राइट जो भी है मतलब उसका एक तरह से ग्रोथ हो सके, उसको प्रोटेक्शन करने का काम करना है। तो आप ये कह सकते हो तीनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है, यानी कि हमारा जो आंसर हो जाएगा वो डी हो जाएगा। अच्छा, आ, ये तो हो गया आज की वीडियो के बारे में, आज के क्वेश्चन के बारे में। अब बात कर लेते हैं जो पिछली वीडियो में मैंने जो आपसे क्वेश्चन पूछा था उसके बारे में, यानी कि पिछली वीडियो के करेक्ट आंसर के बारे में। तो सबसे पहले मैंने आपसे पूछा था कि भी आपको ये बताना है कि हमारी कंट्री में रिसेंटली दो वैक्सीन को अप्रूव किया गया, उसके बारे में मैंने पूछा था। तो एक तो ये एक्सपोर्ट ऑक्सफोर्ड कोरोना वायरस वैक्सीन को अप्रूव किया गया हमारी कंट्री में। इसके अलावा भारत बायोटेक का एक वैक्सीन है को, कोवैक्सीन, इन दोनों को हमारी कंट्री में अप्रूव कर दिया गया है। और अप्रूव जो की, किया गया, जो इंस्टीट्यूशन करती है हमारी कंट्री में, वो drug controller general of India करती है। तो इसे अप्रूव करने वाला, यानी कि इन दोनों का नाम बताना था, ये इसके दो नाम है। इसके अलावा मैंने सेकंड क्वेश्चन आपसे ये पूछा था कि नॉर्थ ईस्ट के अंदर जितने भी स्टेट हैं, इंक्लूडिंग सिक्किम को भी मैंने इंक्लूड करके बोला था आपसे कि भी ये जो स्टेट के अंदर जोन जोन सी रिवर इसके अंदर आती है, कोई कि हर स्टेट का आपको एक रिवर का नाम बताना था। हर स्टेट में कम से कम आपको एक नेशनल पार्क या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में आपको बताना था। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं सिक्किम की। तो सिक्किम के अंदर अगर रिवर की बात करें तो तीस्ता रिवर सिक्किम के अंदर आता है। और नेशनल पार्क वगैरह की बात करें तो कंचनजंगा नेशनल पार्क इस जो स्टेट के अंदर है आता है, और ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का एक पार्ट है हमारी कंट्री के अंदर। अच्छा, उसके बाद सिक्किम के बाद बात कर लेते हैं अरुणाचल प्रदेश का। तो अरुणाचल प्रदेश में अगर हम रिवर की बात करें, कमांग, सुबानसरी और सियांग रिवर इसके अंदर आते हैं, ठीक है। और अगर हम बात करें नेशनल पार्क की, नामधम्बा नेशनल पार्क अरुणाचल प्रदेश में आता है। अच्छा, उसके नीचे आ जाते हैं अरुणाचल प्रदेश के नीचे आप जानते हैं कि भी स्टेट आ जाता है नागालैंड। तो नागालैंड के अंदर अगर रिवर की बात करें तो रिवर दोयांग, दीकू, ये कुछ रिवर है इस स्टेट के अंदर। नेशनल पार्क या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करें तो यहाँ फकीम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इस स्टेट के अंदर है नागालैंड के अंदर। फोर्थ नंबर पे यानी कि नागालैंड के नीचे आप जानते हैं मणिपुर आता है। और मणिपुर के अंदर अगर रिवर की बात करें तलवांग धम्पा, ये नेशनल पार्क सॉरी ये इम्फाल रिवर मणिपुर के अंदर आ जाता है। और उसके अलावा केबुल केबुल नामजो नेशनल पार्क मणिपुर के अंदर आता है। ये इसकी लोकेशन के बारे में आप बोल सकते हो। अच्छा, उसके बाद मणिपुर के नीचे आप जानते हैं कि मिजोरम आता है। और मिजोरम के अंदर सबसे पहले रिवर की बात करें तलवांग तलवांग रिवर इस स्टेट के अंदर है। उसके अलावा उसके अलावा धप, धप्पा टाइगर रिजर्व इस स्टेट के अंदर आता है।
अच्छा, उसके बाद उसके नीचे अगर आप जाते हैं, नीचे आपके पास आ जाता है त्रिपुरा, और त्रिपुरा में सबसे पहले रिवर की बात करें तो बुरीमा रिवर, गोमती रिवर, ये कुछ रिवर उस स्टेट के अंदर है। अच्छा, उसके बाद अगर नेशनल पार्क की बात करें तो यहाँ पे क्लाउडेड लेपर्ड नेशनल पार्क इस स्टेट के अंदर आता है। अच्छा, उसके थोड़ा ऊपर आप जाएंगे तो आपके पास आ जाता है मेघालय, और मेघालय के अंदर अगर रिवर की बात करें उमनगौत रिवर इसके अंदर आता है। नेशनल पार्क की बात करें कि नोकरेक राइड्स नेशनल पार्क इस स्टेट के अंदर आता है। और उसके बाद अगर नॉर्थ ईस्ट में सबसे बड़े स्टेट यानी आसाम की बात करें तो आसाम में तो बहुत सारे रिवर भी आते हैं। रिवर के अलावा आप जान सकते हो कि भी यहाँ नेशनल पार्क भी बहुत सारे हैं। तो वो काजीरंगा नेशनल पार्क जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर भी आ जाता है, ये इस स्टेट के अंदर ही है। ब्रह्मपुत्रा जो आप जानते हैं बड़ा फेमस रिवर है, वो भी आसाम के अंदर ही है। तो ये रहा फिर आज की वीडियो में तो हम लोगों ने जो डिस्कस किया। अब आपके लिए जो कल के लिए जो क्वेश्चन होगा वो क्वेश्चन ये होगा कि जो बाकी स्टेट, बाकी जो स्टेट नीचे के स्टेट है, अभी हम लोगों ने नॉर्थ ईस्ट कवर कर लिया और इधर के भी कुछ स्टेट कवर कर लिया। अब आप थोड़ा सा साउथ के स्टेट के बारे में आपको बताना है कि ये इधर से स्टार्ट कर लीजिए आप कि कर्नाटका, केरला और इधर तमिलनाडु, और तमिलनाडु से ऊपर अगर आप जाते हैं तो आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, इन स्टेट यानी कि ये जो पांच स्टेट है, इन पांच स्टेट में कौन सी रिवर फ्लो करती है ये आपको बताना है। कौन से नेशनल पार्क वगैरह फ्लो, नेशनल पार्क वगैरह स्टेट के अंदर है, नेशनल पार्क या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, इसके बारे में आपको कमेंट करके बताना है। तो ये था आज की वीडियो में। तो वीडियो लाइक करिए, अपने दोस्तों में शेयर करिए, और हाँ, ये जो इसकी PREVIOUS VIDEO है 239, इसे दोबारा देख के रिवीजन जरूर करिए, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं NEXT VIDEO में। आज के लिए इतना ही है। टेलीग्राम ग्रुप मेरा जरूर ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। सोशल मीडिया आप जोन सा भी यूज करते हैं, जहां भी, सबका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। और ये मेरा सेकंड चैनल जिसे आप सब्सक्राइब कर लें तो आने वाली वीडियो भी आप उसके बारे में भी नोटिफिकेशन आपको रिसीव हो जाएगी। चलिए फिर मिलते हैं NEXT VIDEO में। आज के लिए इतना ही है।